Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो दोस्तों DSSSB की ओर से नर्सरी टीचर ट्रेनिंग यानी कि एनटीटी के लिए पूरा नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। कुल 24 पेज का नोटिफिकेशन है जिसमें आपको डिटेल में सारी जानकारी प्रोवाइड की गई है। ये भी बताया गया है कि जो आपकी एलिजिबिलिटी होगी वो क्या होगी और डिज़ायरेबल क्या होगी, पे स्केल कितना है, एज लिमिट कितना है और उम्र सीमा में आपको छूट कितनी मिल रही है, साथ ही साथ आपका सिलेबस क्या है। सारी बातें चेक करते हैं एक एक करके। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बता दें कि वैकेंसी का जो नंबर है, एडवर्टीजमेंट नंबर, वो है आठ बटा दो हज़ार तेईस। तो ये आप याद रख लीजिए, ठीक है। इसके बाद ओपनिंग डेट इसकी होगी 9 जनवरी 2024 से, यानी कि 9 जनवरी से आप आवेदन कर सकते हैं। कब तक? 7 फरवरी 2024 तक। और पोस्ट कोड याद रखिएगा, पोस्ट कोड है इसकी 817/23। तो यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं, assistant teacher, assistant teacher nursery की वैकेंसी है। तीन तरह की वैकेंसी आई है। एक है आपकी असिस्टेंट टीचर नर्सरी फीमेल, ये vacancy municipal corporation of Delhi के अंतर्गत है। इसके बाद असिस्टेंट टीचर नर्सरी की वैकेंसी जिसमें मेल फीमेल सभी आवेदन कर पाएंगे, ये वैकेंसी है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन। और इसके बाद लास्ट में है असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी जो कि न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में आई हुई है, ठीक है। अब यहाँ पर जो पदों की संख्या है तो आप देख सकते हैं कि जो असिस्टेंट टीचर नर्सरी फीमेल के लिए वैकेंसी आई हुई है इसमें कुल वैकेंसी है 1261 और असिस्टेंट टीचर नर्सरी के लिए जो वैकेंसी है वो 120 है। साथ ही साथ असिस्टेंट टीचर यानी कि न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में जो वैकेंसी है उसकी संख्या कितनी है, 74 है। टोटल देखा जाए तो 1455 पद हैं, ठीक है। तो the above vacancies are tentative and based on the inputs of the indenting departments bodies. तो ये आप ध्यान रखिएगा। आवेदन शुरू हो रहे हैं कब कब से, तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा कि लास्ट डेट आपकी 7 फरवरी होगी। आवेदन 9 जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं और आपको आवेदन जो है वो ऑनलाइन ही करना है। ये ध्यान रखिएगा कि आपका जो ऑनलाइन आवेदन होगा वही सिर्फ मान्य किया जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर चेक करते हैं एलिजिबिलिटी के बारे में। तो दोस्तों देखो यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये तीन सेक्शन में दिया गया है। मतलब कि जो तीन डिपार्टमेंट आप यहाँ पर देख रहे हैं, municipal corporation of Delhi, directorate of education और न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के अंतर्गत जो वैकेंसीज हैं सभी वैकेंसीज एनटीटी की ही हैं, लेकिन इसके लिए जो एलिजिबिलिटी है वो अलग दी गई है। तो फिलहाल यहाँ पर देख सकते हैं कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली के अंतर्गत जो वैकेंसी है असिस्टेंट टीचर नर्सरी फीमेल के लिए इसमें कुल मिला के देखा जाए तो जनरल के लिए 512 पद हैं और ऑल ओवर 1261 पद हैं। यहाँ पर देखेंगे तो जो दिव्यांग कैटेगरी की अभ्यर्थी हैं उनके लिए छः पद, जो दो स्टार वाले पद हैं, ये बैकलॉग वैकेंसी है, बाकी बारह दन छः मतलब अट्ठारह पद हैं। कैटेगरी बी में बारह पद हैं। इस प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो क्वालिफिकेशन क्या रहेगी? देखो फ्रेंड्स, जो क्वालिफिकेशन है बहुत ही आसान है समझना कि आपने इंटरमीडिएट पास किया हो 45% अंकों के साथ, ठीक है, मतलब आपका इंटरमीडिएट 45% अंकों के साथ होना चाहिए। साथ ही साथ आपका डिप्लोमा या certificate in nursery teacher education programme of a duration of not less than two year, तो कम से कम दो साल का कोर्स आपने किया हो एनटीटी का, मतलब कम से कम दो साल का हो तभी मान्य होगा, एक साल वाला मान्य नहीं होगा। Diploma certificate in nursery teacher education programme of a duration of not less than two year, या फिर आपने बीएड नर्सरी वाला जो प्रोग्राम है अगर इसको भी किया है तब भी आप आवेदन कर सकते हैं। और मस्ट है passed Hindi at secondary level, और इंटरमीडिएट में आपकी हिंदी होना बहुत ही ज़रूरी है। डिजायरेबल में कुछ नहीं, कुछ नहीं रखा गया है। एक्सपीरियंस के अंतर्गत नील है, तो आपसे कुछ मांगा नहीं गया है, कोई एक्सपीरियंस नहीं। अगर आप फ्रेशर हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। पे स्केल है यहाँ पर चौ पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ। पे लेवल आपका सिक्स है। Group B non gazetted non ministerial. Age limit, तो दोस्तों age limit not exceeding thirty year, मतलब तीस साल से ज़्यादा उम्र आपकी नहीं होनी चाहिए। हालांकि नियमानुसार आपको कुछ छूट मिल रही है यहाँ पर, आगे मैं आपको बता देता हूँ कि कितनी छूट है। तो कम से कम तीन साल है और पाँच साल तक की छूट यहाँ पर मिल रही है। तो आगे पूरी लिस्ट है, मैं आपको दिखाता हूँ। फिलहाल दोस्तों ये जो आपने देखा यहाँ पर कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंतर्गत क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं, तो इनका कहना ये है कि सिंपली आप जो हैं बारहवीं पास हों और कम से कम उसके पैंतालीस प्रतिशत अंक हों, प्लस आपने एनटीटी किया हो जो कि कम से कम दो साल का हो, या अगर आपने बीएड किया है लेकिन बीएड में जो नर्सरी होता है वो किया है तब आप आवेदन कर सकते हैं। यही इसकी एलिजिबिलिटी है। और रही बात उम्र सीमा की, तो तीस साल तक के जो अभ्यर्थी हैं वो आवेदन कर सकते हैं, जो फ्रेशर हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं। तो ये सारी बातें क्लियर हो गई। इसके बाद फ्रेंड जो डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत अगर आप आएंगे तो सेम चीज़ है, मतलब एलिजिबिलिटी जो है तीनों की ही सेम है, कोई बदलाव नहीं है।
डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत जनरल की सीट इक्यासी दी गई है, टोटल सीट 120 दी गई है। एक बात मैं आपको यहाँ पर फिर से क्लियर कर देता हूँ, ध्यान से देख लीजिए। जो ये वैकेंसी है इसमें सर्वाधिक पद बारह सौ इकसठ पद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली के अंतर्गत हैं और ये सारे पद फीमेल के लिए हैं, जिसमें मेल आवेदन नहीं कर पाएंगे। बाकी, बाकी जो दो हैं यहाँ पर assistant teacher nursery directorate of education के अंतर्गत और assistant teacher nursery New Delhi municipal corporation के अंतर्गत, मतलब ये जो 120 पद और 74 पद हैं इन पर मेल फीमेल सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। तो मैक्सिमम जो सीटें हैं 1455 सीटों में, ये आप देख रहे हैं कि 1261 सीटें तो सीधे यहाँ पर फीमेल को ही जा रही हैं। ये बात आप लोग ध्यान दीजिएगा। रही बात एलिजिबिलिटी की, तो आप समझ गए कि एलिजिबिलिटी सेम है, बारहवीं पास होना चाहिए पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ, प्लस एनटीटी दो साल का होना चाहिए या फिर बीएड नर्सरी दो साल का होना चाहिए। तीस साल तक की उम्र के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। सेम जो है एलिजिबिलिटी यहाँ पर भी दी गई है, कोई नई बात नहीं है। आप देख सकते हैं कि आपके पास इंटरमीडिएट होना चाहिए पैंतालीस प्रतिशत, वही चीज़ है कि एनटीटी होना चाहिए जो कि not less than two year या फिर बीएड नर्सरी होना चाहिए, ठीक है। और इंटरमीडिएट लेवल पर हिंदी भी, ये भी आप यहाँ पर जोड़ लीजिए कि इंटर लेवल पर आपने हिंदी भी पढ़ा हो, ये मस्ट है, ठीक है। इसके बाद अब यहाँ पर हम बात करें तो जो तीसरा है उसमें तो बात करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। फिलहाल देख लेते हैं कि name of department New Delhi municipal corporation के अंतर्गत, न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल काउंसिल के अंतर्गत सेम है। जो वैकेंसी है कुल चौहत्तर वैकेंसी है, इक्कीस सीटें जनरल के लिए हैं। और रही बात एलिजिबिलिटी की, तो इंटर में पैंतालीस प्रतिशत, दो साल का एनटीटी या फिर बीएड नर्सरी और इंटर में हिंदी होना मस्ट है। बाकी चीज़ें सेम हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि अब आप हर बात को अच्छे से समझ गए होंगे। पूरे भारत के जो अभ्यर्थी हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं, आप किसी भी राज्य के हों। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि जो यहाँ पर रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा आपको वो तब मिलेगा जब आप दिल्ली के रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी होंगे, तब जाके आप यहाँ पर लाभ ले पाएंगे ओबीसी, एससी, एसटी वगैरह का, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ीस सौ रुपये है, लेकिन रिजर्व कैटेगरी और महिलाओं को बिल्कुल फ्री में ये फॉर्म दिया गया है। अब देखते हैं जो आपका एग्जामिनेशन शेड्यूल है, एग्जामिनेशन स्कीम है क्या है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक परीक्षा होगी, टीयर वन की परीक्षा होगी और इस परीक्षा के अंतर्गत देखेंगे तो दो घंटे की परीक्षा होगी। टोटल क्वेश्चंस होंगे आपके 200, टोटल मार्क 200 और टोटल मार्क्स डिस्क्रिप्शन नहीं दिया गया है, ग्रैंड टोटल 200 है, मतलब 200 अंकों की परीक्षा है, दो घंटे में होगी। पेपर में दो सेक्शन रहेंगे, पहला सेक्शन सभी के लिए कॉमन रहेगा, दूसरा सेक्शन जो है ये सब्जेक्टिव रहेगा।
अच्छा हाँ, जो आपकी परीक्षा होगी ना ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पर होगी, ध्यान दीजिएगा। और ये भी है कि आप जब पहला सेक्शन स्टार्ट करेंगे, general awareness, general intelligence and reasoning ability, तीसरा पार्ट होगा अरिथमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, चौथा होगा test of Hindi language and comprehension, पांचवा होगा test of English language and comprehension. तो आपने देखा यहाँ पर कि इसके पांच पार्ट हैं और सभी पार्ट में आपको 20-20 प्रश्न पूछे जाएंगे। 100 नंबर की यह परीक्षा है। अच्छा, नेगेटिव मार्किंग भी है, आगे बता रहा हूँ। और सेक्शन बी में MCQs of 1 mark each from the subject concerned, मतलब टीचिंग होगा, बीएलएड या फिर डीएड या फिर एनटीटी जो भी आपका होगा उससे संबंधित, तो कुल मिला के 100 नंबर की। तो मतलब जो पेपर होगा उसमें दो पार्ट होंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी, दोनों को अटेंड करना है, दोनों को जोड़कर 200 मार्क की परीक्षा होगी। जितने अच्छे अंक ले आएंगे आप उतना ही बेहतर रहेगा आपके सिलेक्शन के लिए। और यहाँ ये भी बताया जा रहा है कि जो पेपर मिलेगा आपको वो बाइलिंगुअल रहेगा, पेपर हिंदी और अंग्रेजी दोनों में रहेगा। And DSSSB reserve the right to change amend the examination scheme if so required, मतलब परिवर्तन संभव है, इसका अधिकार DSSSB ने सुरक्षित रखा हुआ है। और रही बात फ्रेंड्स की यहाँ पर जो नेगेटिव मार्किंग है कितनी है वो तो आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले आप ये समझ लीजिए कि there will not be any minimum qualifying mark in section A. Section A में ध्यान दीजिएगा कि there will not be any minimum qualifying mark in section A, however combined aggregate mark of both section A and B will be ranked out and preparing the final merit list. तो ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर ये नहीं कहा गया कि आपको एक निश्चित अंक लेकर आना है सेक्शन ए में। हाँ, ये ज़रूर है कि सेक्शन ए और सेक्शन बी के दोनों के मार्क को जोड़ा जाएगा जब आपकी मेरिट तैयार होगी। तो evaluation of tier 1 examination will be undertaken based on the cumulative mark of section A and B, और मतलब दोनों को जोड़ा जाएगा, ठीक है। And there is no provision of revaluation, तो दोबारा से आपकी कॉपी चेक नहीं होगी। और DSSSB reserve the right to cancel, withdraw, delete, ये सारी चीज़ें तो होती रहती हैं। अब नेगेटिव मार्किंग देख लेते हैं। तो नेगेटिव मार्किंग कितनी है दोस्तों, ये रहेगा एक चौथाई, ठीक है। तो एक चौथाई आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होगी। अब दोस्तों यहाँ पर जो मोड ऑफ सिलेक्शन होगा वो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो मोड ऑफ सिलेक्शन है उसमें the board in order to achieve qualitative selection and to recruit the best talent available has fixed the following minimum qualifying mark for the different categories. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जनरल के लिए, मतलब जनरल और ई डब्ल्यू एस के लिए 40% अंक, यानी कम से कम दो, दो सौ में आपको 80 अंक लेकर आने हैं, तभी आप मेरिट के लिए कंसीडर किए जाएंगे। ओबीसी के लिए 200 में 70 नंबर आपको कम से कम लेकर आने हैं। S C, S T, P H और पी डब्ल्यू डी के लिए ये होगा आपका 60 नंबर।
तो यहाँ पर आपको जो है इतने अंक लेकर आने ही आने हैं, ये क्वालिफाइंग मार्क होंगे, ठीक है। And ex serviceman will be given 5% relaxation in their respective category subject to a minimum of 30%. तो दोस्तों ये जो क्वालिफाई मतलब आपको लिए यहाँ पर कुछ कट ऑफ अंक पहले ही निर्धारित की गई है, जिसमें आपका इतना अंक लेकर आना कंपलसरी है। बाकी फ्रेंड्स जो नोटिफिकेशन है इसमें और कोई खास बात तो है नहीं। हाँ, एज रिलैक्सेशन के अंतर्गत एस सी एस टी को 5 साल और ओ बी सी को 3 साल की छूट मिल रही है, जबकि जो दिव्यांग कैटेगरी है उनको 10 साल की छूट है, दिव्यांग एस सी एस टी में 15 साल की छूट है और दिव्यांग ओ बी सी को 13 साल की छूट यहाँ पर मिल रही है। तो ये आप लोग नोटिफिकेशन में देख लीजिएगा, ठीक है। तो नोटिफिकेशन आपको कहाँ मिलेगा, तो हमारे Telegram channel study with Gyan Prakash पर मिल जाएगा। और तैयारी आप कैसे करेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको टाइम टू टाइम गाइडेंस और स्टडी मटेरियल यहाँ पर आपको दिया जाता रहेगा। तो अब आपको क्या करना है, नीचे लाइक का बटन है उसको दबा दीजिए, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी दबा दीजिए, और हाँ, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा व्हाट्सएप स्टेटस पर या फिर फेसबुक पर या फिर जहाँ भी आप कर सकें। Thank you, thank you, thank you.